नमास्ते फ्रेंसो आज गेंगटक में हमारा पहला दिन है फ्रेस हो चुके हैं अभी अभी पूंचे हैं अगर पहला प्लोग नहीं देखे हैं तो पहला प्लोग देखिए बागी जो भी बोलो होटिल का लोकिशन बहुत सुधर है यह वहाँ तो सोटक का सही बोले पूरा जो एरिया निकले साथ मारा प्लोग देखिए हो चुके हैं सब लोग लंच करने का टाइम तो रहा नहीं फिर भी लंच करने के लिए जा रहे हैं सायद कहीं मिलेगा बोल के सोच कि मार्गर के तरब होटल सा निकल चुक है हम लेकिन ड्राइबर भाई सा बोल रहे हैं कि रस्ते में एक बड़ी आसा वाटरफॉल है उसको देख के चलेंगी मैं सोच रहा हूँ मेरा लंच का क्या होगा लेकिन नजारा तो काफी सुनर लग रहा है मोसम की वज़े से सो लंच वंच हमारा गया तेल लेल है यहां हम सीधा पहुज गया है बगतांग वाटरफॉल जो बिछले बार देखे थे अभी यहां का भीव दहीं कितना फंदर है एक शोट दखतना हूं मैं राउन स्वाट पहले पहले वह देखी क्या नजारा है पूरा चारो तरफ फॉग हो गया है तो अब नौर्मल यांपक घूमेंगे रोड में भी तू आपको आदस वाटरफॉल लिख जाएंगी खाना वाना तुरून रहा है नहीं मिल रहा है लंच होगे जो मिला स्नास थाएंगे तू वाटरफॉल लेखते हैं पहले चलोगे अंधेरा होने को ही है काफी बढ़िया नजारा है यहां पर पिछली बार जब आये थे तो बहुत कुछ भीड़ भी ज्यादा था तो नहीं पर बहुत सारा एक्टिविटीज भी होता था जीप लाइन बगएरा वैसा कुछ बहुत सारा अभी तो खाली ही लग रहा है पुर फोटो क्लिक करो ना यहां पर मेरा ओके ठीक है नहीं कि बहुत ही प्यारा जगा है बक्ताइंग वाटर फॉल गेंगंटोक रोड साइड में ही मिल जाता है यहां का विव बहुथ सुंदर है डे टाइम होता तो और भी बढ़िया विव मिलता यहां पर तो गैंगिताओक में बक्तांग वाटरफॉल हमारा पहला स्पोर्ट था I mean है लंच कीप करके यहां पे पहुंचे हैं आप यहां का विवी देखें बहुत सुन्दर है अब यहां से सिदा हम लोग कहा जाएंगे पता नहीं लंच करेंगे साथ लंच जो फिल लंच रहा नहीं डिनर बन चुका है खाना खायेंगे बोलेंगे तो बेतर होगा अभी जासे खाना खाएंगे लंच नहीं किए अभी तरस चलो अभी तासी भीवपन जाना था हम को कईदे से लेकिन अभी तो बंध हो चुका तो ठीक उसके सामना है तासी वीपन के सामने है एक आप अच्छा फूड मिलता है तो वहाँ जा रहे है और दिखिकल होडल में आए है अब इस पहली ट्राय करेंगे तासी वीपन के अच्छा टेस्ट है यहां पर ट्राय कर सकते हैं यह है चीली मॉमोर करो करो अच्छाइब है यह दिन माचा लोगा को अच्छा लोगा अच्छाइब है मेड़ता ज्यू ङा, मेड़ता लाओता य। हाजबता छाओता लूने अवरे सारा सी जिपी झा गुर्ट से अंट बड़ता पाई सिर्थिया चिकन पकोड़ा है हे, हाँ कई कर गा एक लाओता है हमारे जैसे चिकन पकुरा नहीं है, सिखिमिस चिकन पकुरा नठादिया खाखागी क्यासा है असल में ये जो है, ये एक्चली हमारा लंच है लेकिन असल में ये डिनर है हम सोच रहे डिनर है, लेकिन असल में ये लंच है क्या है असल में? हमारे लिए लंच है लेकिन असली में ये डिनर है जो कि ये एक्चिली लंच है लेकिन ये डिनर बन चुका है ओपिसेली डिनर है पागल हो गया हूँ ये मीवची खाके अच्छा बहुत योनिक है रात को साइट सिंग सायद ही कोई करता होगा लेकिन हम लोग तो रात को निकले थे गूमने खाना वाना बहुत ज्यादा हुआ है अब भी सीधा जाएंगे एमजी मारकेट गेंग टॉक शलो गेंग टॉक का सबसे हरा भरा जगा याने की भीड़ भार जगा और ज्यादा रोनक रहता यहाँ पर सामको एमजी मारकेट याने की महातमा गांदी मारकेट सामने कड़े हैं महातमा गंदी जी और लोग पूरा घूंग रहे हैं दुकान यहाँ पर शॉपिंग के लिए बह यहाँ पर ट्राय कर सकते हैं और शॉपिंग भी यहाँ पर कर सकते हैं तो कहा हो मुहतरमा एम जी मार्केट गेंग टॉक बहुत ही हरी आली और हरा भरा मार्केट चकाचान मार्केट नहीं अगर्वी जी कि आपक की आप पहुच गी क्या दिक भागना वाला उसे फरार मुज्रिम नुए फरार मुझरिम नवाला नहीं है फरार मुझरिम परार मुझरिम तुम हर बागने आदे हैं काफे खुप्सूरत जगा है काफे रौनक है यहां पे हरा फरा इसलिए बोला क्योंकि मार्कट के अंदर बहुत सारे फूल के पौधे लगाए हुए हैं यह चीज मार्कट को और भी खुप्सूरत कर दे रहा है समय बिदाने के लिए यहां पे बहुत ही अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा मेरे हिसाब से फैमिली कपल बच्चे सब के लिए बहुत ही बहतरीन होल्य डेस्टनेसल है गेंग टॉक ऐसे ही अगर मार्कट में आप टहलते रहेंगे इधर उधर तो भी बहुत अच्छा बच्चे काफी एंजयो कर रहे हैं यहां पे हम भी बहुत एंजयो कर रहे हैं लेकिन आज पहला दिन से कि मैं बहुत टायड है और भी बहुत कुछ करना है से कि मैं बहुत घुमना है लेकिन आज के लिए एक ही काम बागी है यहां पे घोड़े बेच के सोना है यह हमें दोस्तों मिलते हैं अगले ब्लोग में बावार एंड टेक केर